दोस्तो आजकी इस वीडियो में आप लोग को बताएंगे वीवो आई 35 में डाटा वार्निंग शेटिंग ओफ कैसे करें दोस्תो अगर आपके नोटिफिकेशन में यहाँ पर डाटा वार्निंग का मैंसे जा रहा है बार बार दोस्तो अगर आप इस सेटिंग को बंद करना च तरह से जब इस तरह से आप setting open कर लेंगे आपको कुछ interface इस तरह से देखने के लिए मिलेंगे तो दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे एक option मिलेगा network internet का option यहाँ पर इस option पर आपको click करना है जब इस तरह से आप click करेंगे दोस्तो आपके पास कुछ इंटरफे इस तरह से देखने के लिए और मिलेंगे तो दोस्तो आपको यहाँ पर एक option मिलेगा SIM Card Mobile Network का option यहाँ पर इस option पर आपको किलिक करना है जब यहाँ पर किलिक करेंगे दोस्तो आपको कुछ इंटरफे इस तरह से और देखने के लिए मिल जाएंगे तो दोस्तों आपको यहां पर ध्यान देना आप जिस डाटा यहां पर डाटा यहाँ पर मेरा जो कि चल रहा है सिम वन पर तो दोस्तों जब सिम पर मेरा डाटा चल रहा है तो आपको सिम वन पर ही डाटा वार्निंग आएगा तो दोस्तों मैं यहाँ पर सिम वन पर क्लिक करूंगा यहाँ पर सिम वन पर डाटा मेरा वार्निंग आता है अगर सिम यहां पर SIM 2 सिलेक्ट करूंगा तो मेरा यहां पर SIM 2 पर data warning आएगा तो मैं यहां पर 1 पर क्लिक करूंगा यहां पर जैसे 1 पर क्लिक करूंगा दोस्तों आपको कुछ इंटरफिय इस तरह से देखने के लिए और मिल जाएंगे तो दोस्तों वीडियो को हमारी बिल्कुल करना आपको यहां पर एक option मिल जाएगा डाटा यूज का यहां पर डाटा यूज के option पर आपको क्लिक करने के बाद आपको कुछ इंटरफिय यहां पर देखने के लिए मिल जाएंगे इस तरह से उसके बाद आपको क्या करना दोस्तों आपको यहां पर सबसे उपर आपको यहाँ पर set data warning को option मिलेगा है यहाँ पर इस setting को यहाँ से इस तरह से बंद कर लेना जब बंद कर लेंगा दोस्तों अब मैं notification में अपने देखता हूं यहाँ बनार डाटा warning नहीं आ रहा है दोस्तों अगर मैं इसको फिर फिर से इस तरह से ओन कर लूँगा तो फिर से हमेरा पर डाटा वार्निंग आने लगेगा दोस्तों इस सेटिंग को यहां से आपको ओफिक कर लेना है दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको पसंद लगे तो लाइक कोमेट शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं न